है यह फ्रेंज वेलकम बैक तो माई चैनल अल्टिंग्स लाइव व्लॉग्स और आज के इस विडियो में मैं रिव्यू करने जा रहे हूं एक ऐसा फाउंडेशन जूकि बिल्कुल लाइट वेटेड है और बेसिकली फाउंडेशन ही नहीं है इस लोशन कम मॉस्चुराइज सो एक मॉस्चुराइजर है बट यह आपके लिए फाउंडेशन का वर्क करेगा और आपका जो नाचुरल स्किन टोन है उसको एन्हांस करेगा तो यह प्रोड़क्ट है ओजोन का ग्लो रेडियंस लोशन यह जो प्रोड़क्ट है यह अराउंड फाउंडेड बक्स का आप आपको एमेजॉन पर मिल जाएगा मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देजींगी तो यह जो है एक तरीके का मॉस्चुराइजर है बट फाउडेशन की तरह काम करेगा और अभी जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने स्किन पर कुछ भी अप्लाई अब आपको अपनी स्किन का अप्लोज अप व्यू दे देती हूं दो थोड़ा अप्लोज अप्लोज अप्लाई करूंगी तो इसको थोड़ा सा देखे यहां पर हमने लिया है और अगर इसका टेक्स्चर देखा जाए तो यह बहुत ही क्रीमी टेक्शर है तो नन्नो इसको गिरा रहा था वहां से चट से नीचे फेकने वाला था लास्ट बोटन है तो अब मैं इसको अप्लाई करूंगी आपके सामने और फिर देखते हैं यह प्रड़क्ट कैसा निकल के आता है पैसे मैं मैंक का फाउडेशन यूस करती हू सब्रेंस मेरे आगे कोई क्यामरा निया जो है वह है कि मैं खुदी कर रहे हूं मैरे आटी कुछी शीशा है मेरे आगे कोई शीशा निया सारी कोई भी मिरम नहीं अब है प्रड़क्ट में आपको अप्लाई करकरकि फाइनल थोड़ा मिरमें देखे आपको पताओंगी एक बार रुको गाइस दो मिनिट मैं मिरर भी ले आओ ठीक है अदलब जो मैं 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 का फांडेशन लगाते हूं ना वह मैं का फांडेशन क्या होता है बहुत है और थोड़ा सा केकी लगता है कुछ कई बार बट अपने अगर बहुत पार्टी या वेडिंग में चा रहे है तो आप लगा सकते हैं बट रूटीन और रेगुलर में हम वो नहीं पहनना पसंद करते हैं हम चाहते है कि कुछ सॉफ्ट और कुछ माइल्ड सी चीज हो जो कि हमारी स्किन को भी जादा हाम ना करें तो यह बिलकुल परफेक्ट है उस चीज के लिए और आप देख सते हैं कि मेरे फेस पे कितना अच्छा ग्लो आ गया है मुझे तो इतन अच्छा प्रड़क्त है आप लोग भी अगर मंगाएंगे यह कोई sponsored video ने है यह video क्योंकि product मैंने काफे time से use किया है तो इसलिए मैंने वीडियो बनाई है और यह इतना amazing product है इसलिए मैं आप लोग के साथ शेर कर रहे हूं आप लोग कही से भी ले सकते हैं Amazon से मंगा सकते है अच्छा ही से भी but this is really worth buying and worth purchasing और 500 रुपीज में it's like economically ही है इतना साथ एक्सपेंसिव नहीं है यह so friends this is my final look and यह जो है यह foundation अब मैंने apply किया हूँ है और सिफ काजल लगाई है इसके लावा कुछ भी नहीं हो एक normal lipstick लगाई है तो अगर आपको यह look अच्छा लग रहा है तो आप इस चीज को buy कर सकते है और यह जो product है यह normal आपको Amazon पे मिल जाएगा मिंत्रा पे मिल जाएग हैं बाट स्टिल मैं बहुत प्यारी लग रही हूँ मुझे ऐसा लग रहा है और मैं usually makeup नहीं करती हूँ बाट मुझे तो यह इतना अच्छा लग रहा है ना एथनिक वेर पे किसी पे भी ऐसा makeup कर सकते है कुछ भी नहीं किया अब्द़ी नहीं कि जासे जाएगा भी नहीं कि वे बाट सकते है पे रहा है और रहा है टो बाट सकते हैं रहा है एज हैं नहीं यह एश्या प्रेसी जाएगा?